ये जो छठा फेज है ये बिल्कुल पहले फेज की तरीके से है, क्योंकि पहले फेज में भी आठ में से पांच सीटें विपक्ष के पास थी, छठे फेज में भी चौदह में से पांच सीटें जो है वो विपक्ष के पास थी, यानी ये फेज भी भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत मुश्किल है। इस बार वो लगातार लड़खड़ाते हुए दिखाई पड़ रही है। मुझे लगता है कि ये इनकी कमजोरी है।
ठीक है, हाँ,
और दूसरा संख्या कितनी आएगी तो मैं विनम्रता से कहता हूं, अभी तो आशुतोष जी हमारे अन्य विपक्षी लोग बहुत बोल रहे थे, अभी चार जून तक चांदनी, फिर अंधेरी रात में लेश मात्र भी दम होता तो राहुल गांधी जी अमेठी छोड़ते। के लिए यह कहना पड़ता कि कन्नौज भैया आप ही लड़ेंगे तभी जीत पाएगा, आपके परिवार का कोई सदस्य भी नहीं जीत पाएगा। उन्हें कहना चाहिए था, मैं छोटा सा कार्यकर्ता भी खड़ा कर दूंगा वो जीतेगा।
आज की डिबेट बहुत शानदार होने वाली है। आज की वीडियो में छह चरणों का मतदान संपन्न हो चुका है। अब बस एक चरण का मतदान बचा हुआ है सातवें चरण के लिए। एक जून को वोट डाले जाएंगे और चार जून को लोकसभा के नतीजे आ जाएंगे और यह पता चल जाएगा कि अब की बार किसकी सरकार है। एनडीए गठबंधन या एनडीए गठबंधन दोनों अपने अपने दावे कर रहे हैं। जहां तक एक तरफ एनडीए गठबंधन का दावा है अब की बार चार सौ पार, और वहीं दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन का दावा है चार जून को बनेगी इंडिया गठबंधन का दावा। यह आज की तमाम मुद्दों के ऊपर होने वाली है। तो आज की वीडियो में आप लोग देखोगे कि बीजेपी की तरफ से sudhanshu trivedi जी और राजनीतिक विशेषज्ञ की तरफ से है आशुतोष जी। तो आज की वीडियो बहुत मज़ेदार और फनी होने वाली है, तो video को अंत तक अवश्य देखिए और अगर आप लोग हमारे चैनल में नए आए हो तो एक सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं फिर।
आशुतोष जी लगातार बीजेपी पर निशाना साधा, वो लगातार अपने कामकाज भी गिना रहे हैं और आज ये जो वोटिंग अब जाकर संपन्न होगी एक घंटे के बाद, किस तरह की परिस्थिति देख रहे हैं? सबसे बड़ा मुद्दा छठवें चरण के लिए।
नहीं, मुझे लगता है कि जो पुराने मुद्दे थे आज भी वही मुद्दे हैं और जो दो तीन जो सबसे बड़े मुद्दे हैं जो हर सर्वे में लगातार निकलकर सामने आ रहे हैं, उसमें बेरोजगारी नंबर वन है, महंगाई नंबर दो है, भ्रष्टाचार नंबर तीन है। और जब आप इन पर अगर आप आकलन, आकलन करने की कोशिश करिए तो आपको बिल्कुल साफ पता चलता है कि इसी वजह से भारतीय जनता पार्टी को पिछले दस साल की एंटी इनकम्बेंसी झेलनी पड़ रही है और इन सवालों से कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी बचती हुई दिखाई पड़ती है। प्रधानमंत्री जी ने दो बड़े अच्छे बयान दिए। पहला बयान उन्होंने दिया कि भाई मैं तो मुसलमानों की बात नहीं करता हूं और अगर करूंगा तो सार्वजनिक रूप से जीवन जीने के योग्य नहीं रहूंगा। अभी दो दिन पहले उन्होंने फिर बयान दिया, इंटरव्यू में उन्होंने ये कहा कि मैं तो विपक्ष को साथ लेकर चलना चाहता। अब ये दोनों बातें इतनी विरोधाभासी हैं कि क्या इन बातों पर लोग यकीन करेंगे? मुझे तो नहीं लगता इन बातों पर कोई यकीन, यकीन करने वाली बात है। लेकिन फिर भी मैं कहता हूं कि ये जो छठा फेज है ये बिल्कुल पहले फेज की तरीके से है, क्योंकि पहले फेज में भी आठ में से पांच सीटें विपक्ष के पास थी, छठे फेज में भी चौदह में से पांच सीटें जो है तो विपक्ष के पास थी, यानी ये फेज भी भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत मुश्किल है। और जैसे जैसे पहले फेज से छठे फेज तक स्थिति बदलती जा रही है, वैसे वैसे उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी के लिए भारी होता जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी संघर्ष करती हुई दिखाई पड़ रही है।
आज की तारीख में ये डिबेट खत्म है कि क्या भारतीय जनता पार्टी 400 सीट लेकर आ रही है। असली डिबेट इसी बात को लेकर ही है, क्या वो दो सौ बहत्तर का आंकड़ा लेकर आ पाती है या नहीं आ पाती।
अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में कहा है कि देखिए जो एजेंडा हमने देश को दिया उसी पर विपक्ष चलने लगा। इसका भी जवाब जल्दी से, हमने कहा 400 पार तो विपक्षी गठबंधन लगातार बात करने लगे कि 400 आएंगी, 399 आएंगी, तीन सौ अंठानवे आएंगी या क्या।
नहीं
वो ये बताना चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी देश का एजेंडा तय करते हैं जिस पर विपक्ष के लोग आगे बढ़ रहे हैं और उसी के आधार पर वो अपनी जीत का दावा भी कर रहे हैं।
नहीं, चित्रा चित्रा जी, मैं आपसे माफी चाहता हूं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी की इस चुनाव की सबसे बड़ी सफलता यह है कि कोई भी राष्ट्रीय आख्यान वो तैयार नहीं कर पाए। आप 2014 का चुनाव देखिए, जिस तरीके से नरेंद्र मोदी जी ने अपने आप को एक राष्ट्रीय फलक पर पेश किया था और पूरी पूरी डिबेट उनके इर्द गिर्द थी। 2019 को देखिए, जिस तरीके से नेशनलिज्म के मसले को खड़ा किया, पाकिस्तान को घुस के मारने वाली बात की थी, इस बार वो लगातार लड़खड़ाते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। इनफैक्ट कि ये जो 400 पार वाली जो बात है, ये पहले फेज के बाद से भारतीय जनता पार्टी ने बोलना बंद कर दिया था, क्योंकि उनको लग रहा था कि इस पर जो है दलित तबका और वंचित तबका है वो कहीं ना कहीं बीजेपी से नाराज होता हुआ या उनसे छिटकता हुआ दिखाई पड़ता है। अब जब विपक्ष ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी 150 सीट पाएगी, 180 सीट पाएगी, 200 सीट पाएगी, तो इनको लगा कहीं ये बात जनता के मन में बैठ ना जाए, तो फिर से उन्होंने 400 की बात करनी शुरू कर दी ताकि वो भी कॉन्फिडेंट दिखाए।
हाँ,
मुझे लगता है कि ये इनकी कमजोरी है, लेकिन चार, चार जून को ही पता चलेगा सरकार किसकी बनेगी नहीं।
ठीक है, हाँ। अब पांच चरणों में तो 310 का आंकड़ा आप लोगों ने दे दिया था, जब 486 सीटों पर अब मतदान संपन्न होने जा रहा है तो बीजेपी की क्या है स्थिति?
देखिए, आज शाम तक जब हमारे पास पूर्ण मतदान होने के बाद फीडबैक आएगा तो स्थिति वही है जो पांच चरणों में दिखाई पड़ा था। छठा चरण उसी प्रक्रिया के तहत उसी दिशा में आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इसमें किसी प्रकार का कोई किंतु परंतु नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को मोदी जी के नेतृत्व में 400 पार की तरफ जनता ले जा रही है। महंगाई की दर इस समय कितनी है? पांच प्रतिशत। रिजर्व बैंक कहता है पांच परसेंट से नीचे स्वस्थ महंगाई की दर होती है। अब चुनौती से कहता हूं, कांग्रेस शासनकाल के पांच साल बता के जाइएगा जब पांच परसेंट से कम महंगाई की दर हो। बेरोजगारी की दर तीन परसेंट है, कोई तीन साल बता के जाइएगा जब बेरोजगारी की दर तीन परसेंट से कम हो। तो मुद्दों पे बात करने के लिए अभी मैं बोलूंगा तो बहुत सारा समय लगेगा कि 25 करोड़ लोगों को बेरोजगारी उस एक्सट्रीम पॉवर्टी से बाहर निकाला, 11 करोड़ घरों को शौचालय दिया, 16 करोड़ घरों को नल से जल दिया, चौवन करोड़ लोगों को जनधन योजना से जोड़ा, 50 करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत योजना से जोड़ा, पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बनाया, चौथा बड़ा स्टॉक एक्सचेंज बनाया, तीसरा बड़ा ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर बनाया, से दूसरा बड़ा मोबाइल हैंडसेट का मैन्युफैक्चरर बनाया, चांद के अछूते कोने पे पहुंचाया मान्यवर, और भगवान राम का भव्य मंदिर भी बनवाया और अबू धाबी में भी मंदिर बनवाया।
ठीक है,
जो कहते थे राम मंदिर बनेगा पेट्रोल नहीं मिलेगा, तो यूएई के साथ कॉरिडोर भी बनवाया।
हाँ,
2014 में एक अंतर क्या था, आपके साथ आशुतोष जी भी थे, वो अलग हो गए, प्रशांत भूषण, शांति भूषण, किरण बेदी, कुमार विश्वास अलग हो गए और साथ में कौन आ गए? लालू प्रसाद यादव जी, डीएमके आ गई, सपा आ गई और झारखंड मुक्ति मोर्चा आ गया। और दूसरा संख्या कितनी आएगी तो मैं विनम्रता से कहता हूं, अभी तो आशुतोष जी हमारे अन्य विपक्षी लोग बहुत बोल रहे थे, 2014 में कितनों ने हमें दो सौ बहत्तर दिया था, जाके देख लीजिए, कोई सर्वे देता हो। 2019 में कितनों ने हमें दो सौ बयासी दिया था, दो सौ बहत्तर नहीं दे रहे थे साहब।
सर अभी का जल्दी से बता दीजिए। हाँ ठीक है,
एग्जिट पोल निकला था आपके इस पैनल पे, प्रदीप गुप्ता जी बैठे हुए हैं, इन्होंने 303 दिया था, तो इनको इतनी आलोचना की गई थी कि जिस दिन चुनाव परिणाम आया मुझे याद है वो भावुक हो गए थे, भावुक हो गए थे क्योंकि उन्होंने कहा था कि मेरे ऊपर आरोप लगाया गया था कि मैंने एग्जिट पोल मैनिपुलेट करने के लिए दिया है, पर वो हकीकत थी।
हाँ अभी क्या है? हाँ मुझे एक बड़ी खबर के लिए जाना है जल्दी से सुधांशु जी। हाँ प्रदीप जी
इसलिए अभी 4 जून तक चांदनी, फिर अंधेरी रात इनके लिए।
आ रही हूँ आशुतोष।
लीजिए, ये आज का मतदान भारत के इतिहास का ऐतिहासिक मतदान है। आजादी के बाद पहली बार ऐसा मौका आया है जब गांधी परिवार ने कांग्रेस को वोट नहीं दिया है। सोचिए, ये इतिहास की कितनी बड़ी करवट की तरफ संकेत दे रहा है कि गांधी फैमिली ने पहली बार ऐसा हुआ कांग्रेस के लिए मोहर लगाना या बटन दबाना नहीं किया है। ये अपने आप में दर्शाता। और दूसरा, एक और दृष्टि से ये चुनाव महत्वपूर्ण था। ऐसा अवसर आया है कि रायबरेली अमेठी गांधी परिवार का कोई सदस्य हारा है पर हारने के बाद कॉन्स्टिट्यूएंसी छोड़ दी हो, यह भारत के इतिहास में पहली बार हुआ है। इंदिरा जी, संजय जी हारे थे पर कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं छोड़ी थी। तो अगर इन दो नजरियों से देखें, और तीसरा एक और चुनाव है, इस चुनाव में एकमात्र ऐसा मुख्यमंत्री चुनाव लड़, मतलब उसकी पार्टी चुनाव लड़ रही है जो जेल से रह के सरकार चला रहा है। मुझे लगता है इन तीन चीजों से देखें तो ये जिसको विचित्र प्रकार की परिस्थितियों में होने वाला एक ऐतिहासिक चुनाव है। और यदि इनकी बातों में दम होता, मैं भी देख रहा था कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेता प्रमोद तिवारी जी जैसे लोग कह रहे थे कि कुछ नहीं, अगर इस बात में लेश मात्र भी दम होता तो राहुल गांधी जी अमेठी छोड़ते। अगर इस बात में लेश मात्र भी दम होता तो अखिलेश यादव जी के लिए यह कहना पड़ता कि कन्नौज भैया आप ही लड़ेंगे तभी जीत पाएगा, आपके परिवार का कोई सदस्य भी नहीं जीत पाएगा। और उन्हें तो कहना चाहिए था मैं छोटा सा कार्यकर्ता भी खड़ा कर दूंगा वो जीतेगा।
हाँ।
तो ये दो चीजें अपने आप में पर्याप्त थी। और दिल्ली के लिए तो मैं कहूंगा कि केवल 12 साल पहले दिल्ली की सदाएं, जिसमें कहते थे जिनके कूचे में दूसरे को गुनहगार कह कह के चिल्लाते रहते थे, आज उन्हीं के दिलों में जान से प्यारे की तरह आके बैठ गए और हवाओं और फिजाओं में यह बदलाव आया। तो मुझे लगता है देश की जनता ने सारे परिवर्तन को देखा है और उसका एक ही निर्णय होने जा रहा है कि मोदी जी के नेतृत्व में भाजपा और एनडीए को 400 पार।